किस देश में कैदियों को जेल से भागना अपराद नहीं माना जाता है? आपके ओप्षन है A. जर्मनी में B. जापान में C. अमेरिका में D. चीन में आपका सही जवाब होगा A. जर्मनी में दूसरा सवाल पूरे दुन्या में कुल कितने देश हैं? आपके ओप्षन है A. 150 देश B. 200 देश C. 195 देश D. 300 देश आपका सही जवाब होगा C. 195 देश है तीसरा सवाल साँप कितने किलोमेटर दूर तक देख सकता है? आपके ओप्षन है E. 1 किलोमेटर B. 2 किलोमेटर C 3 km, D 4 km आपका सही जवाब होगा B 2 km तक चोथा सवाल पूरे विश्व में कुल कितने प्रकार के सांप पाए जाते हैं आपके ओप्शन है A 100 प्रकार के B 200 प्रकार के C 300 प्रकार के D 400 प्रकार के आपका सही जवाब होगा C 300 प्रकार के सांप पाए जाते हैं पाँच्वा सवाल दुनिया का सबसे छोटा सांप कौन सा सांप है आपके ओप्शन है A Black Mama B Correct C Cobra D Thread Snake 5 4 3 2 1 0 आपका सही जवाब होगा D Thread Snake दुनिया का सबसे छोटा सांप है चछटा सवाल दुनिया का सबसे बड़ा सांप कौन सा सांप है आपके ओप्शन है A Cobra B Black Mama C Hara Anaconda D Dhaman आपका सही जवाब होगा C Hara Anaconda विश्व का सबसे बड़ा सांप है वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक एवं सबस्क्राइब जरूर कर दे सात्वा सवाल दुनिया का सबसे खतरनाक जानवर किसे माना जाता है आपके ओप्शन है A Share को B Samp को C Magar Mach को D Tendua को 5 4 3 2 1 0 आपका सही जवाब होगा B Samp को ऐसा इसलिए क्योंकि दुनिया में बहुत सारे लोगों की मौत हर साल सांपों के दसने सही होती है इन में से सबसे खतरनाक है एशियन कोब्रा माना जाता है कि करीब 50,000 से ज़्यादा लोगों की मौत सांपों के दसने सही हो जाती है आथवा सवाल सांपों का राजा किसे कहा जाता है आपके ओप्शन है एक इंग कोब्रा को बी एनाकॉंडा को सी टाइपन को डी टाइटन बोवा को आपका सही जवाब होगा एक इंग कोब्रा को सांपों का राजा कहा जाता है नवा सवाल दुनिया का सबसे जहरिला सांप कौन सा है? आपके ओप्शन है A. कोब्रा B. इंलेंड टाइपन C. ब्लाक मामा D. एनकॉणडा आपका सही जवाब होगा B. इंलेंड टाइपन दुनिया का सबसे जहरिला सांप है दस्वा सवाल ऐसा कौन सा देश है जहां एक भी सांप नहीं है आपके ओप्शन है A. जापान में B. भूटान में C. इंगलेंड में D. आयरलेंड में आपका सही जवाब होगा D. आयरलेंड में जी हाँ वह देश आयरलेंड है जहां एक भी सांप नहीं है इसका वजह ये है कि दरसल आयरलेंड में सांप ना होने के कारण पौरानेक है कहते हैं कि इसाई धर्म के सुरक्षा के लिए सेंट पेट्रिक नाम के एक संथ ने पूरे सांपों को एक साथ गेर लिया था और फिर इन्हें आयरलेंड से निकाल कर समुंद्र में फिक दिया था आपको एक बार फिर बोला जा रहा है कि आप इस चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब जरूर से जरूर कर ले ताकि ऐसे ही वीडियो आप तक सबसे पहले पहुचता रहे धन्यवाद